कि हलो नमस्कार दोस्तों उमीद है आप लोग बहुत अच्छे से स्टड़ी कर रहे होंगे क्योंकि बहुत कम टाइम है और बेकेंसी बहुत समझी की जो भी हासरकार है बहुत ज्यादा ही दे रही है और यहीं एक मौस आपके लिए उसर है ज्यादा से ज्यादा टाइम दीज जाए और अभी देखा जाए तो 70 BPC के लिए अगर बात किया जाए तो 70 BPC में खबर यह है कि लगभाई गारशों शाड़े गारशों के लगभग सीट रहेंगे और इसमें उसर भी बहुत ज्यादा है उसर कहें तो उन लोगों के लिए भी एज बढ़ाई जा रही है जिनक उसके लिए भी यहां पे बहुत ही ज्यादा उसर है बिहार में बिपीसी जो टीचर 3.0 है उसके लिए अभी हाली में तुरंत 25 फेबरुरी को जो हमारे स्टुडेंट जो बहुत सारे हैं जो एक्जाम दे रहे हैं उनके लिए तो बिलकुल टाइम नहीं है और बिहार इससी और सयो गांदोलान 1922 तक हम लोगों ने किया था 1922 में जो घटना घटी वहां तक हम लोगों ने कम्प्लीट किया उसके बाद परतिक सन का जो घटना है जहां से सवाल पूछे जाते हैं हम लोग उस पर बात करेंगे जैसे 1921 जैसे आप देख रहे हैं 1921 में तो यहां पर द इंडिया गेट की स्थापना दिली में होता है 1921 में दिली में 1921 में इंडिया गेट की स्थापना होता है और यहां पर देखेंगे गेटवे अफ इंडिया की स्थापना मॉंबई में 1911 में होता है यह प्रस्में पूशा हुआ था एक बाद गेटवे अफ इंडिया की स्थ अपना मुंबई में कब होता है 1911 में ठीक है देखिए 1921 में प्रिंश ओफ जो वेल्स है इसी समय भारत आया हुए थे प्रिंश ओफ वेल्स भारत आया थे 1921 में ठीक है इंडिया गेट की अस्था अपना दिल्ली में 1921 में होती है यह देखिए केरल के मलाबार तटपर है यह बहुत बड़र परस स्न पूछा गया है बहुत भी भी हैं केरल के मलाबार तटपर मोपला बिद्रो जिसका नेत्रित अल्ली मुस्लियार ने किया था यह अभी आपको 1921 की ही घटना है और यह जब भी पूछेगा कि मौपला बिद्रो कहा हुआ तो यह मालाबार तट पर हो जाता है कभी-कभी अगर मालाबार तट ना दे अगर केरल दे तो यह भी हो जाएगा मौपला जो बिद्रो है उसका अन्यत्र तो किस ने किया तो अल्ली मुस्लियार हो जाते हैं यह बहुत इंपॉर्टेंट है आप इसको एकदम रट लेजिए ठीक है चलिए आगे हम लोग बढ़ते है आगे हम लोग 1923 के घटना देखेंगे 1923 में स्वाराजपाटी का गठन होता है 1923 में स्वाराजपाटी का अस्थापना होता है और इसकी अस्थापना इलाहबाद में होती है और ये प्रस्न देखे बहुत बार भी पूछा हुआ है इसके अस्थापना इलाहबाद में होती है 1923 में किसका सुराजपाटी का इसमें अध्यक्ष जो बने उनका नाम है चितरंजन दास ठीक है अध्यक्ष जो बने सुराजपाटी के उनके अध्यक्ष चितरंजन दास हो ज हुआ 1923 में ठीके 1923 में हुआ अब हम देखेंगे स्वाराज पार्टी का उदेश से क्या था क्योंकि बहुत सारी पार्टियां थी 1923 में कौन ऐसी मतलब होता है कि कारण हुआ जिसके वज़ें से स्वराज पाटी का गठन हुआ तो दीखें ये क्या चाहते थी इनका उदेश से क्या था तो दीखें बिधान परिशद का चुनाव लड़कर अपनी बातों को संसद के समक्ष रखना इनका उदेश से था इन्होंने कहा कि बिधान परिस्द का चुनाव लड़ेंगे और लड़ करके जब हम संसद में जाएंगे तो अपनी बात वहां पर क्या गरेंगे रखेंगे इनका यहीं उदेश सथा इसका बिरोध किस ने किया यानिकि स्वराज पार्टी का जो अस्थापना हुआ तो इस सम आप्टर राजंदर परसाद हो जाते हैं सरदार बल्ला भाई पटेल हो जाएंगे और सी राजगुपालाचारी होते हैं यह तीनों जो लोग है ना स्वराज पार्टी का विरोध किया था राजंदर परसाद सरदार बल्ला भाई पटेल सी राजगुपालाचारी ठीक है च इन्होंने स्वाराजपाटी का समर्थन किया और शाती साथ एक और भी है जिनका नाव है डॉक्टर स्रेकरिशन सिंग इन्होंने भी स्वाराजपाटी का समर्थन किया और यह जो डॉक्टर स्रेकरिशन सिंग है यह बिहार के पहले मुख मंत्री होते हैं ठीक है यह बिहार के पहले मुख मंत्री होते हैं ते तो हम लोगों ने बिरोध भी देखा सbury पा कुल गोंगों ने किया मदन नों भी है और सरे कृष्णन से भागुढ ब कुछे हैं देखे हम अभी जो भी कर रहें सिफ एक्जाम के परपस से ही यानि कि जो भी आप इतिहांस पढ़ रहे हैं जोगरफी, पॉलिटी, साइंस जो भी पढ़ रहे हैं उसका मकसा देखी है एक्जाम फाइट किया जा यहां से अधिकतर सवाल पूछे जाते हैं बिहार केसरी किसको कहा जाता है पूछा जा सकता है यह सरे कृष्ण सिंह हो जाते हैं जिनको बिहार केसरी कहा जाता है आंधर केसरी किसको कहा जाता है तो आंधर केसरी टी परकासन को कहा गया है टी परकासन को आंधर केसरी कहा गया है और बंगाल जो केसरी है बंगाल केसरी किसको बोलते हैं आसुतोस मुखर जी को बोलते हैं आसुतोस मुखर जी को बंगाल केस्री कहा जाता है और यहां पर देखे पंजाब केस्री जो बहुत बार परस्न पूशा हुआ है बहुत बार परस्न पूशा हुआ है कि पंजाब केस्री के नाम से को जाते हैं तो लाला लाजपत रह हो पंजाब किस्त्री के नाम से ये प्रसिद्ध है चलिया आगे हम लोग देखेंगे अब घटना हमारा 1924 का है ठीके 1923 में हम लोगों ने देखा 1924 का घटना है देखे 1924 में कहा जाता है कि गांधी जी पहली बार कॉंग्रेस के अधक्ष बने थे 1924 में यह उन्हेसा चौज सोबैस में कहा जाते कि गांधी जी पहली बार एक मात्र पॉंग्रिस के इकी ही बार अधक्ष बने तेक और यह अधक्ष बने थे महत्मा कॉंदध आपको हुआ तका करनातक में व्जा और यह अन्हीस सोचविस में याद रखेंगा 1924 के मात्र केवल मात् किमा गांधी को मिली और बेलगाव अधिवेशन उन्होंने किया और गांधिवेशन यह करनाटक में है ठीक है के देखेए मैं गांधी जीच एक संद्भी होता हे गांधी जीके द्वार्द संज़योता होता है कब 1924 में गांधी जी और छितरंजन दास के बीच में गांधी दास समझोता होता है ठीक है एक और भी घटना हम लोग देखते हैं 1924 में सुराज पाटी ने पहली बार सम्विधान का मांग किया था 1924 में किसने तो सुराज पाटी ने और सुराज पाटी के अस्थापना 1923 में होती है है और 1924 में पहली बार सम्विधान का मांग सुराज पाटी के द्वारा किया जाता है ठीक है उसके बाद देखे जो 1924 में एक और घटना जो बहुत ही महत्तपूढ है आपके लिए आपके रिपब्लिकन एस्थापना यह बहुत बार एकजाम में पूछा गया है इसलिए इस पर ध्यान थोड़ा सा अच्छा से देजिए हिंदुस्तान रिपब्लिकन एस्थापना कानपूर में होता है 1924 में ठीक है कहां पर होता है कानपूर में इसके अस्थापना होता है 1924 में ह 1924 में सवराज पाठी ने संविधान की पहली बार मांग किया और इसी समय हरी की अस्थापना होता है ओर इसको हिंदुच्तान रिपपब्लिकनि सीसिसरत करते है और इसका चाहपना कानपूर ठीक है और इसमें देखते हैं जो सबसे ज़्यादा सक्रिय सदस्त रहे हैं हरे में वो चंद सेखर आजाद हो जाते हैं है ना और चंद सेखर आजाद चली आगे हम लोग इसको देखेंगे चली चंद सेखर आजाद हो जाते हैं राम प्रशाद बिस्मिन हो जाएंगे अश्फाक उल्ला खान हो जाते हैं रोशन सींग हो जाएंगे राजंदर लाहडी हो जाते हैं योगेस चंद चटरजी हो जाते हैं है ना और यह देखेगा चंद सेखर आजाद उसमें बचल निकल गया था अश्रफाक उल्ला खां को जो फासी मिली थी वो फैजाबाद 1927 में मिला था और रोशन सिंग को जो फासी मिला वो इलाहबाद में मिलता है और राजंदर लाहडी है इनको यूपी के गौंडा में फासी पर चढ़ाग दिया गया और योगिस चंदर चटरजी जो होत अब हम लोग देखें 1925 का घटना जो है देखें 1925 में हम लोगोंने 1924 देखा 1925 देखते हैं 1925 में कहता है 9 अगस्त 1925 सहारनपूर से लखनव आती हुई ट्रेन जिसका नाम एट ड्राउन ट्रेन को काकूरी नामक गाउं में राम प्रशाद बिस्मिल एम अश्फाक उल्ला गया है ना काकूरी ट्रेन को लुट लिया गया और यह उत्तर प्रदेश के सहारनपूर से लखनों की तरफ ठीट आती हुई जो ट्रेन थी जिसका नाम था एट ड्रेन ल्याद रखी आप उचा जा सकता एट ड्रेन इसी को इसी को दिखीगा ये काकूरी नामक जो गाउं उसी में रामपरशाद बिस्मिल और अश्फाक उल्ला खान जो थे उन्हीं के विचारों पर इसे लूट लिया गया इसी कांड को हम काकोरी कांड के नाम से जानते हैं इनके दोस्यों को बचाने के लिए गुविल्द बल्लप पंत ने वकील जगत नरायन मुल्ला को नुक्त किया था याद रखिया किसको जगत नरायन मुल्ला को अब देखिए राम परशाद बिस्मिल का एक नारा है जो बहुत ही फिमस रहा सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोरे कितना बाजवे का दिल में है ना बहुत ही फिमस रहा और इन्होंने फासी के समय में ये मैं अपनी मां का दोध ही लोगा उन्होंने ये कातिल में है उसके बाद देखिए अस्फाक उल्ला खान रिकॉर्ड अनुसार पहला मुस्लिम जी से फांसी हुई है अश्फाक उल्ला खान को पहला करांतिकारी है और रिकॉर्ड ये कहती है कि पहला ये मुस्लिम करांतिकारी है जिसको फांसी दिया गया और धर्ती माग के द गौनिश्रय पार्टे की अस्थापना होती है हाणा मन रवाय के द्वारा होता है इसका संगा सुवियात शट संग में होता है कौनिश्टरय की अस थापना 1925 में यह परधी कर स्मक्रीर के Trust नियौट सेघिया ङौ Mussi को जबfia मतलड के स Smells subject रंक के दोरा है 25 में आरश्डित के अस्थापना होती है है ना झाल और इसो यह मं के सब के दोरह होता है 1925 में गतना है जो वर वर प्रसन आप से पूचा जाता है बहुत भीबी आई हो जाता है सरोजली नाइडु भारत की पहली महिला आधच कानपुरा ही वेशन में बली इसी समय जंडा गित बेजाई विश्व तिरंगा प्यारा गया गया और इसकी जो रचनाकार हे उनका नाम है स्याम लाल गुप्पा हो जाते हैं ठीक है, स्याम लाल गुप्ता हो जाते हैं बहुत बेतर फेक्ट है अगर हम लोग एक बार रिविजन कर लें तो कोई भी एक्जाम के लिए बहुत ज़्यादा फैदमंद हो जाता है ठीक है चलिए आगे देखते हम लोग 1925 में एक और घटना घटती है भारत में पहली बार भारत में पहली बार बिधूत ठेट चली मुंबाई से कुछला के बीच में चला था ठीक है अगला देख़ते 1926 का घटना देखी है यहां से प्रस्न पूछे जाएंगे करता कि मॉन्टेंग्यू चेमसफोड परिशाद अधिनियम 1919 के तहत भारत में महिलाओं को बोट देने का अधिकार मिला है ना देखिए 1919 का जो अधिनियम है 1919 का जो अधिनियम है जिसको हम लोग मांटेंगू चेमसफोड परिशाद अधिनियम की से नाम से भी जानते हैं महिलाओं को पहली बार बोट देने का आधिकार आपको मिला और भारत में पहली बार महिलाओं ने 1926 में क्या किया बोट डाला है ना 1926 में क्या किया बोट डाला है यह बहुत इंपोर्टेंट है और देखिए 1926 में को होता है 1926 में नौजवान सभा की अस्थापना नौजवान सभा की अस्थापना 1926 में होता है भगत सिंग ने इसकी अस्थापना किया था जिसके दो सक्रिय सदस्थ है इनका नाम है छबिलालदास और यसपाल हो जाते हैं इसकी अस्थापना आपको पंजाब में होती है किसका नौजवान सभा की अस्थापना 1926 में आपको होता है पंजाब में और इसकी अस्थापना भगत सिंग के द्वारा किया जाता है जिसमें दो सक्रिय क्रांतिकारी है एक का नाम है चबिलास और दोस्था का नाम है यसपाल है ना चलिए आगे देखते हैं लोग उनिस्थ 26 में एक और घटना है कि सा में approximation के विचार पर ही हाना दनी सा आघ् tätड़न हुआ यह दक है और अगरा हम देखेंगे 1927 के घटना मी फिरह किसे सबसे प्राचिन नहर गसा नह्न गंगा नहर के स्थापना होती है चलि आगे देखेंगे इसको हम लोगो छेलेया । ठीक है भारत की सबसे प्राशित नहर कौन है गंगा नहर उननीशोषटाइश में 1927 में भारत में पहली बार फस्ट रेडियो से परसारण हुआ था 1927 में पहली बार रेडियो से परसारण हुआ 1927 में Simon Commission का गठन हुआ जो प्रस्न पूछा जाता है बार बार और इसी Simon Commission के बिरोध में लाला लाजपत रैक को लाठी लग जाती है संडर्स के द्वारा और उनकी मिर्तु हो जाती है साइमन कमिशन के बार में हम लोग देखेंगे साइमन कमिशन का गठन का हुआ लंदन में हुआ कब 1927 में होता है 1927 में Simon Commission का गठन होता है जिसके सदस है सारे के सारे लोग गोरे होते हैं अंग्रेजी होते हैं और उनकी संख्या साथ होती है ठीक है चलिए आगे हम लोग देखेंगे इसका अध्यक्ष की बात करें तो अध्यक्ष यहां पर Simon Commission के अध्यक्ष सौरजन साइमन हो जाते हैं ठीक तो यहां देखिए 1919 के रिपोर्ट की जाच करने के लिए साइमन कमिशन भारत में आई थी इसका बहिसकार कॉंग्रेस के अध्यक्ष मुहम्मद अंसारी के द्वारा किया गया है लेकिन समर्थक एक ही वेक्ति किया था डॉक्तर भीम्रा अंबेडगर ने तो चलिए अगला हम लोग इसके बाद यानिके 1927 के बाद हम लोग जो भी घटना होता है उसको हम लोग पढ़ते हैं ज्यादा लंबा ना किया जाए ठीक है